हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और तिलक लगा के स्वागत करता हूँ, दिल से स्वागत करता हूँ आपका mechanical guru YouTube चैनल पर। अपडेट आ रही है IOCL की तरफ से। IOCL में engineering assistant, junior office assistant, technical attendant की वैकेंसी निकली हुई है, जिसके लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, आप फ्रेशर है, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज फ्रेशर्स के लिए है, I T I, diploma और ग्रेजुएशन वाले। क्या बीई बीटेक वाले एलिजिबल है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस सवाल का जवाब आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा, मैं बता दूंगा। इसके अलावा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फॉर्म भरने की फीस बहुत कम है, सौ रुपए है। कोई भी नेगेटिव मार्किंग रिटर्न एग्जाम में नहीं होने वाली है। selection procedure और हर एक चीज, हर एक डिटेल के बारे में बात करते हैं। आप बस आखिरी तक बने रहिएगा मेरे साथ। मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं mechanical guru. चलिए करते हैं इस वीडियो को शुरू। दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, मेरी मेहनत आपका लाइक और हम सब मिलके इंडिया को आगे बढ़ाएंगे जरूर। शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, उनको भी बता दो IOCL में बढ़िया मौका है। mechanical guru YouTube चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिए। दोस्तों जैसे मैंने बताया IOCL में बढ़िया मौका है, आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर्स बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, diploma, I T I और ग्रेजुएशन वाले। बीई बीटेक एलिजिबल है कि नहीं है, इस बारे में नोटिफिकेशन में हमें क्लियर बता दिए गए। तो सबसे पहले एलिजिबिलिटी देख लेते हैं और क्या नोटिफिकेशन में बोला गया बीई बीटेक के बारे में, उस बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले इस नोटिफिकेशन में हमको कहां कहां पे किस किस रीजन में IOCL में वैकेंसी निकली हुई है वह बताया गया है। तो स्क्रीन पर आप रीजन देख सकते हैं, रीजन वाइज ये वैकेंसी है। गुजरात यानी कि वेस्टर्न रीजन में टेक्निकल अटेंडेंट और इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल की वैकेंसी है। राजस्थान में engineering assistant electrical, engineering assistant T and I की वैकेंसी है। आंध्र प्रदेश में engineering assistant T and I में वैकेंसी है। तमिलनाडु में टेक्निकल अटेंडेंट की वैकेंसी है। उड़ीसा में इंजीनियरिंग असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल की वैकेंसी है। वेस्ट बंगाल में टेक्निकल अटेंडेंट, असम में टेक्निकल अटेंडेंट, झारखंड में engineering assistant electrical, U P में engineering assistant electrical, West Bengal में engineering assistant mechanical, West Bengal में engineering assistant T and I, Bihar में जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी निकली हुई है। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी देख सकते हैं आप, बिहार में आपको नजर आएगी। इसके अलावा पंजाब में टेक्निकल अटेंडेंट, दिल्ली में टेक्निकल अटेंडेंट, उत्तराखंड में टेक्निकल अटेंडेंट, पंजाब में इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल, उत्तराखंड में इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल। तो कुल मिलाकर बाईस वैकेंसी है, जिसमें से अनरिजर्व्ड है चौदह। अब इन सब वैकेंसी में पोस्ट में कौन कौन सी ब्रांचेस एलिजिबल है इस बारे में हमें बताया गया है। सबसे पहले इंजीनियरिंग असिस्टेंट मैकेनिकल में तीन साल का फुल टाइम diploma है, तीन साल का फुल टाइम diploma है या फिर I T I के बाद लेटरल एंट्री के थ्रू आपका diploma है तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांचेस मैकेनिकल ऑटोमोबाइल पचपन परसेंट के साथ पास आउट वाले। इंजीनियरिंग असिस्टेंट इलेक्ट्रिकल में diploma electrical, electrical and electronics तीन साल का diploma या फिर दो साल का lateral entry diploma I T I के बाद आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं पचपन परसेंट के साथ पास आउट वाले।
Engineering assistant T and I तीन साल का diploma या फिर दो साल का है I T I के बाद आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। Branches electronics and communication, electronics telecommunication, electronics and radio communication, instrumentation and control, instrumentation and process control engineering, electronics engineering वाले अप्लाई कर सकते हैं पचपन परसेंट के साथ पास आउट वाले। इंजीनियरिंग असिस्टेंट की जो वैकेंसी है इसमें diploma वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, इसमें बी बीटेक एलिजिबल नहीं है, नोटिफिकेशन में हमें बता दिया गया है। आगे में इस पॉइंट के बारे में हम जरूर बात करेंगे। इसके बाद जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी है जिसमें बैचलर्स डिग्री है, फुल टाइम बैचलर्स डिग्री आपके पास, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है फुल टाइम बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं पचपन परसेंट के साथ पास आउट वाले। और इसके बाद टेक्निकल अटेंडेंट की जो वैकेंसी है उसमें टेंथ प्लस I T I बोला गया है और ट्रेड्स हमें दे दिए गए हैं electrician, electronic mechanic, fitter, instrument mechanic, instrument mechanic chemical plant, machinist, mechanic cum operator, turner, wireman, draughtsman, mechanic industrial electronics, information technology, mechanic R A C, mechanic diesel. तो यह सब ट्रेड वाले I T I वाले बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हमें साफ साफ बोल दिया गया कि जिसके पास हायर क्वालिफिकेशन है वह एलिजिबल नहीं है और यहाँ पे बोल दिया गया है कि आप एलिजिबिलिटी के लिए फोर्टीन पॉइंट का पॉइंट है और पॉइंट बी चेक कीजिए। तो फोर्टीन पॉइंट में चलते हैं। यहाँ पे पॉइंट ए बहुत इंपॉर्टेंट है जहाँ पे एलिजिबिलिटी के बारे में बताया गया है। यहाँ पे आपको समझ में आएगा कि डिग्री वाले एलिजिबल है कि नहीं है। For the post of engineering assistant and junior office assistant, यहाँ पे दोनों पोस्ट की बात की गई है, इंजीनियरिंग असिस्टेंट और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट दोनों ही पोस्ट की बात की गई। और यहाँ पे बोला गया है कैंडिडेट जिसके पास क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन एंड अबव है, यानी कि ग्रेजुएशन और उसके अबव क्वालिफिकेशन है, इंजीनियरिंग में डिग्री है, एम सी ए में डिग्री है, एम बी ए में है, या फिर इसके इक्विवेलेंट दो साल का पी जी diploma है, या फिर कोई और प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है, पी एच डी है, एम बी बी एस है, एल एल बी है, यहाँ पे आप अप्लाई नहीं कर सकते। बोला गया है graduate and above professional qualification which is considered at induction level qualification for officers post in I O C L need not apply as they have higher qualification than the prescribed induction level qualification for the prescribed post। तो यहाँ पे साफ साफ कह दिया गया है कि जो इंजीनियरिंग असिस्टेंट की वैकेंसी और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की वैकेंसी है इसमें ग्रेजुएशन एंड अबव वाले, डिग्री इन इंजीनियरिंग और जो दूसरे क्वालिफिकेशन है जो यहाँ पे मेंशन किए गए हैं ये अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि इनके लिए ऑफिसर लेवल में अलग से वैकेंसी निकलती है और ये जो क्वालिफिकेशन है ये हायर क्वालिफिकेशन है। तो बोला गया है कि आप अप्लाई ना कीजिए। ये फोर्टीन के फोर्टीन पॉइंट के पॉइंट ए के अंदर लिखा हुआ है, जबकि फोर्टीन पॉइंट के पॉइंट बी में लिखा हुआ है कि टेक्निकल अटेंडेंट जो I T I वालों के लिए वैकेंसी है इसमें diploma वाले, डिग्री इन इंजीनियरिंग वाले, मतलब हायर क्वालिफिकेशन वाले इसमें एलिजिबल नहीं है, I T I वाले बस एलिजिबल है। तो टेक्निकल अटेंडेंट के लिए I T I वाले एलिजिबल है। इसके अलावा इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए diploma वाले एलिजिबल है। जबकि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ पे हमें साफ साफ दे दिया गया कि ग्रेजुएशन एंड अबव है आपके पास, या फिर डिग्री है इंजीनियरिंग में, या फिर कुछ और है, मास्टर्स वगैरह है, तो आपके लिए नहीं है, क्योंकि आपके लिए अलग से ऑफिसर लेवल की वैकेंसी निकलती है और ये आपके लेवल से कम है। ये साफ साफ यहाँ पे नोटिफिकेशन में हमें बता दिया गया है। दोस्तों एप्लीकेशन अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, अभी सिर्फ official notification है, एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाले हैं। आप फॉर्म भर सकते हैं दो नौ दो हज़ार उन्नीस से और फॉर्म भरने की आखिरी डेट यहाँ पे रखी गई है तेईस नौ दो हज़ार उन्नीस। यहाँ पे आपको सैलरी कितने मिलेगी वह हमें बताया गया है। Engineering assistant और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की पोस्ट के बारे में बात करें तो यहाँ पे पे स्केल ग्यारह हज़ार नौ सौ से लेकर थर्टी टू थाउजेंड बत्तीस हज़ार अच्छी खासी सैलरी मिलेगी आपको, बहुत बढ़िया सैलरी मिल जाएगी, plus T A D A H R A मिल जाएगा। ये पे स्केल बताया गया, बेसिक्स बहुत अच्छी रहेगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। और इसके अलावा टेक्निकल अटेंडेंट की दस हज़ार पाँच सौ से लेकर चौबीस हज़ार पाँच सौ plus T A D A H R A आपको मिल जाएगा। ये पे स्केल है, सैलरी आपको अच्छी मिलेगी, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। एज लिमिट यहाँ पे एज ऑन उनतीस आठ दो हज़ार उन्नीस रखा गया, उनतीस आठ दो हज़ार उन्नीस तक आप एज लिमिट में आने चाहिए। और एज लिमिट रखी गई है अठारह से छब्बीस साल, एज में रिलैक्सेशन मिल जाएगा S C S T O B C वालों के लिए। फॉर्म भरने की फीस बहुत कम है, सौ रुपए है general E W S O B C वालों के लिए। इसके अलावा रिजर्वेशन जिनके पास है उनके लिए फॉर्म भरने की कोई भी फीस नहीं है। इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमें दिया गया है selection procedure. सिलेक्शन यहाँ पे रिटर्न और उसके बाद स्किल टेस्ट के बेसिस पर होने का, स्किल टेस्ट को यहाँ पे फिजिकल टेस्ट या फिर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी यहाँ पे बोला जा रहा है। यहाँ पे सबसे पहले जो स्किल टेस्ट या फिर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होने वाला है इसकी बात करें तो ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का होने वाला है, जहाँ पे चालीस परसेंट मार्क्स ला के आपको क्वालिफाई करना है। वन is to five के रेशियो में लोगों को इन्वाइट किया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए, ये भी नोटिफिकेशन में बता दिए गए। और इसके बाद अगर हम रिटर्न के बारे में बात करें तो रिटर्न सौ नंबर का हंड्रेड मार्क्स का होने वाला है, हंड्रेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाला है। और जैसा कि मैंने बताया नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलने वाली है। Engineering assistant जो diploma वालों के लिए वैकेंसी, इसमें पचहत्तर क्वेश्चन diploma से रिलेटेड रहेंगे, जबकि पच्चीस क्वेश्चन नॉन टेक्निकल रहेंगे, जहाँ पे apti, reasoning, English, awareness, G K, इन सब से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे पच्चीस क्वेश्चन। इसके बाद जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो वैकेंसी, इसमें हंड्रेड क्वेश्चन जो है ये पूरी तरीके से नॉन टेक्निकली देखने को मिलेगा। और टेक्निकल अटेंडेंट की जो वैकेंसी है इसमें जो हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे इसमें पचहत्तर क्वेश्चन ट्रेड से रिलेटेड, डिसिप्लिन से रिलेटेड, I T I आपने कौन सी ट्रेड से किया उससे रिलेटेड रहेंगे। और उसके बाद पच्चीस क्वेश्चन जो होने वाले हैं वो नॉन टेक्निकल होने वाले हैं, यानी कि एप्टी, रीजनिंग, इंग्लिश, जी के वगैरह वगैरह। यहाँ पे रिटर्न जो है वो नब्बे मिनट का, नब्बे मिनट का आपको समय मिलने वाला है सौ क्वेश्चंस को बनाने के लिए। जैसे कि मैंने बताया कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रखी गई है। रिटर्न की हमको डेट दे दी गई है, ये बीस दस दो हज़ार उन्नीस को संडे को होने की इसकी पूरी संभावना है, जबकि स्किल टेस्ट इसके अगले दिन इक्कीस दस दो हज़ार उन्नीस को होने की संभावना है। एग्जाम के सेंटर आपको कहाँ मिलेंगे वो हमें नहीं बताया गया है, और आपको एग्जाम देने तो जाना ही पड़ेगा, रिटर्न देने तो जाना ही पड़ेगा, ये तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन एग्जाम के सेंटर के बारे में अभी हमें नहीं बताया गया, कोई भी डिटेल्स नहीं दी गई है। फॉर्म स्टार्ट नहीं हुआ है, जैसे ही फॉर्म स्टार्ट होता है क्या पता वहां पे एग्जाम के सेंटर आपसे पूछ लिया जाए तो वहां हमको पता चल जाए कि एग्जाम का सेंटर आपको क्या क्या मिलेगा, या फिर जैसे ही कोई और अपडेट आती है मैं आपको जरूर बता दूंगा। इसके अलावा इस नोटिफिकेशन के लिंक आपको डायरेक्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप क्लिक कीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। अप्लाई करने के लिंक अभी खुली नहीं है जैसा कि मैंने आपको बताया।
दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। इसके अलावा फेसबुक में, इंस्टाग्राम में, ट्विटर पर आप मुझे फॉलो नहीं किए अभी तक तो बिल्कुल फॉलो कर लीजिए। टेलीग्राम में हमारा ग्रुप है, टेलीग्राम का हमारा ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है, बहुत बढ़िया बढ़िया बातें हम वहाँ पे करते हैं। इसके अलावा mechanical guru YouTube चैनल को यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सब्सक्राइब करना जरूरी है। बेल आइकन को भी दबाना जरूरी है क्योंकि मैं लेटेस्ट अपडेट रोज आपके लिए लेके आता रहता हूँ। बहुत जल्दी हम लोग मिलेंगे भाई लोग। जय जवान जय किसान।